Critical Phenomenon और क्रांतिक घटनाएँ। जब हम किसी गैस का ताप कम करते हैं तो अणुओं की गतिज ऊर्जा में कमी आ जाती है और दाब को बढ़ाने से गैस के अणु एक दूसरे के समीप आ जाते हैं और गैस का घनत्व अधिक हो जाता है, यानी डेंसिटी उसकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तथा गैस के अणुओं के पास आ जाने से उनके मध्य आकर्षण बल भी बढ़ जाता है और गैसें द्रवित होने लगती हैं। इस प्रकार कम ताप व अधिक दाब पर गैसों का द्रवण किया जा सकता है। गैसों के द्रवण में दाब से अधिक महत्वपूर्ण ताप का प्रभाव होता है। तो वायुमंडलीय दाब पर तो प्रत्येक गैस को द्रवित किया जा सकता है, किंतु वायुमंडलीय ताप पर सभी गैसों को द्रवित करना संभव नहीं होता है। तो प्रत्येक गैस के लिए ताप की एक अधिकतम सीमा होती है, जिससे अधिक ताप होने पर हम कहें कि किसी गैस का दाब आप कितना भी बढ़ा लीजिए, दाब चाहे कितना भी अधिक बढ़ा दिया जाए, उसका द्रवण नहीं हो पाता है, राइट। सो उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं क्रिटिकल टेम्परेचर, राइट। और इसको हम डिनोट करते हैं टी सी से, क्रिटिकल टेम्परेचर या क्रांतिक ताप कहते हैं। इसे हम टी सी द्वारा प्रदर्शित करते हैं। इस क्रांतिक ताप पर किसी गैस का वह निम्नतम दाब जिस पर गैस द्रवित हो सके क्रांतिक दाब या क्रिटिकल प्रेशर कहलाता है और हम उसे पीसी द्वारा डिनोट करते हैं। किसी गैस के क्रांतिक ताप व क्रांतिक दाब पर एक मोल गैस का जो आयतन होता है उस आयतन को हम क्रिटिकल वॉल्यूम या क्रांतिक आयतन कहते हैं और हम उसे वीसी द्वारा डिनोट करते हैं या प्रदर्शित करते हैं। तो क्रांतिक ताप व दाब पर जब किसी गैस का द्रवण होता है तो द्रव व गैस के मध्य की सीमा रेखा समाप्त हो जाती है और वह आ, हम ये नहीं कह सकते हैं और ये कहना कठिन हो जाता है कि गैस अवस्था कहाँ समाप्त हो रही है और द्रव अवस्था कहाँ से प्रारंभ हो रही है। और इस अवस्था को हम जो बोलते हैं क्रिटिकल स्टेट बोलते हैं। We call it critical state और क्रांतिक अवस्था। इस घटना को क्रांतिक घटना या Critical Phenomenon कहा जाता है, राइट। और ये क्रांतिक अवस्था जो है सबसे पहले जो स्टडी की गई थी वो सबसे पहले सेंट एंड्रूज द्वारा 1869 में इसका अध्ययन किया गया था बाय सेंट एंड्रूज इन 1869। और उन्होंने विभिन्न तापमानों पर, आ, कार्बन डाइऑक्साइड की एक निश्चित मात्रा, आ, पर दाब के प्रभाव का अध्ययन किया था। और इसके लिए उन्होंने ये जो, आ, उपकरण आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर चित्र में, आ, इसको एंड्रूज उपकरण कहते हैं और इसको इसमें काम में लिया था उन्होंने। तो इसमें एक केश नलिका होती है, वो आप देख सकते हैं यहाँ पर ए से डिनोटेड है, कैपिलरी ट्यूब, केश नली है जो दोनों ओर से पहले खुली होती है और इसमें सी ओ टू गैस प्रवाहित कर देते हैं, जिससे उसके अंदर की वायु विस्थापित होकर उसके स्थान पर सी ओ टू भर दी जाती है। तो इसके अंदर पहले सी ओ टू भर दी जाएगी इस कैपिलरी के अंदर, ए कैपिलरी के अंदर, और फिर तुरंत इसके दोनों सिरे सील कर दिए जाते हैं। और सील करने के बाद में फिर इसे नीचे सिरे, इस जो इसमें आप देख सकते हैं नीचे वाला जो सिरा है, ये वाला जो सिरा है, इसमें नीचे वाले, अ, सिरे को पारे के टब में यानी मर्क्यूरी के उसमें, अ, टब में खोल दिया जाता है, जिससे उस गैस के दाब तक पारा चढ़ जाता है कि कितना उसके अंदर दाब है उस सी ओ टू का, उतना ही प्रेशर से वो मर्क्यूरी ऊपर चढ़ जाएगा। ऐसी ही एक और, अ, नई केश नली का लेते हैं इसके अंदर, that is this B, can see here, ये रही बी, तैयार करते हैं जिसमें वायु भरी रहती है और यह मैनोमीटर का कार्य करती है। तो इन दोनों नलियों को, अ, एक तांबे के बर्तन में फिट कर देते हैं, जो कि यहाँ हम देख सकते हैं, और इसमें पहले से पानी भरा हुआ होता है। यहाँ पर ये दोनों तांबे के बर्तन हैं और फिर ये दोनों कनेक्टेड भी हैं, सी द्वारा ये कनेक्टेड हैं, और इसमें, अ, जल भरा रहता है और इसके नीचे दो स्क्रूज हैं, आप देख सकते हैं, this is S one and this is S two, और, अ, ये दोनों स्क्रू लगे रहते हैं और जिन्हें घुमाने पर हम गैस का दाब बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। और नली ए का ऊपरी भाग एक गर्म, अ, बाथ से घिरा रहता है, जो कि, अ, इसके अंदर प्रवाहित किया जाता, अ, जाता है। अ, यहाँ से गर्म जल प्रवाहित किया जा सकता है और इधर से यहाँ से गर्म जल निकल रहा है। तो इसके अंदर actually this is a water bath, तो, अ, नली ए जो है उसका ऊपरी भाग जो हम देख सकते हैं, अ, वो एक गर्म, अ, वाटर बाथ के अंदर, अ, से घिरा रहता है, इसके अंदर होता है, और जहाँ सी ओ टू के ताप को हम परिवर्तित कर सकते हैं। So this was the Andrews, uh, uh, apparatus, we can say that, and this was used first of all in liquefying carbon dioxide को liquefy करने के लिए यूज़ किया गया था। तो क्रांतिक स्थिरांक हमने देखा अभी कि हम टीसी, पीसी और वीसी ये तीन होते हैं और इसको हम एक्सपेरिमेंटली भी हम अपने प्रयोग द्वारा इसको निकाल सकते हैं। तो क्रांतिक स्थिरांकों के का निर्धारण हम किस प्रकार से कर सकते हैं प्रायोगिक विधि द्वारा, तो उसको हम देखते हैं। Experimental determination of critical constants. तो प्रयोगशाला में द्रव पदार्थों के क्रांतिक स्थिरांकों का निर्धारण कान्यार डी लातूर के उपकरण द्वारा किया जाता है। This is, इसका प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से ही है, लेकिन आप इसकी स्पेलिंग एक बार देख लें, डी लातूर ये उपकरण है। इसके द्वारा हम टीसी, पीसी और वीसी इनका निर्धारण कर सकते हैं। तो यह प्रयोग इस सिद्धांत पर आधारित है कि जब गैस द्रवीकरण की अवस्था में होती है तो उस समय उसकी वाष्प व द्रव का घनत्व समान होता है। That means the density of the vapour and the liquid is the same. तो इसीलिए गैस व द्रव अवस्था परस्पर इतनी अधिक मिल जाती हैं कि उन्हें अलग-अलग पहचानना संभव नहीं होता। तो इस उपकरण में यू आकार की एक नली होती है, यहाँ देख सकते हैं, this is a U tube, जिसके एक सिरे पर बल्ब बना होता है, जो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ बल्ब है जिसमें द्रव भरा रहता है, द्रव पदार्थ को भरा जाता है। उसके बाद यू नली में पारा भर दिया जाता है, this is the mercury here, इसके अंदर फिल्ड है। पारे के ऊपर वायु होती है, इसके सिरे को सील करके बंद कर दिया जाता है। Now this is completely closed. नली का यह सिरा मैनोमीटर की तरह कार्य करता है। नली के बल्ब वाले सिरे को ताप स्थापी अथवा थर्मोस्टेट में रखा जाता है, जो कि हम यहाँ देख सकते हैं। ये एक थर्मोस्टेट है जिसके अंदर ये जो बल्ब वाला सिरा है इसको रखा गया है, जिसमें गरम द्रव प्रवाहित होता रहता है और इसमें एक टेम्परेचर हम मेंटेन कर सकते हैं। यहाँ से निकल रहा है और इधर इधर से एंट्री हो रही है गर्म जल की या द्रव की और हम एक टेम्परेचर इसमें मेंटेन कर सकते हैं। तो उच्च ताप पाकर बल्ब का जो द्रव है वो गर्म होकर वाष्प में परिवर्तित होता रहता है और एक ऐसी अवस्था आ जाती है जब बल्ब में उपस्थित द्रव तथा वाष्प की अलग-अलग पहचान करना कठिन हो जाता है। राइट, टेम्परेचर हम बढ़ाते चल जा रहे हैं, वो वेपर में कन्वर्ट होता चला जा रहा है और हम अब इसमें पहचान नहीं सकते हैं कि द्रव और वाष्प कहाँ है और आ, मतलब उसको you can not differentiate between the two. और इसी टेम्परेचर को हम टीसी या क्रांतिक ताप कहते हैं। इसे थर्मोमीटर द्वारा, यहाँ थर्मोमीटर लगा हुआ है और इसके द्वारा हम टेम्परेचर नोट कर लेते हैं। और इसी समय हम मैनोमीटर में क्रांतिक दाब जो कि पीसी है, यहाँ पे एक तरीके से ये, क्योंकि यहाँ पे मैनोमीटर से हम नोट कर लेते हैं कि कितनी हाइट पर इसकी मर्क्यूरी चढ़ी है, तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पीसी यानी उसका pressure which is a critical pressure, क्रांतिक दाब है, उसको नोट कर लेते हैं। अब गैस को ठंडा किया जाता है। जब धुंध के साथ द्रव व गैस की दो अलग-अलग लेयर्स बन जाती हैं, पृथक होने लगती हैं, तो उस समय भी हम इसी प्रकार से टीसी और पीसी को नोट कर लेते हैं। मान लेते हैं कि पहले वाली कंडीशन में वन थी दोनों चीज़ें और दूसरी वाली कंडीशन में टू थी, तो इनके जो दोनों के मान आते हैं उन दोनों के मान का हम मीन निकाल लेते हैं, इसका मध्य मान निकाल लेते हैं। इसी तरीके से इसका भी हम मान निकाल लेंगे, मीन वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि इसमें आ, दोनों पाठ्यांकों के मध्य मान को हम सही क्रांतिक ताप व सही क्रांतिक दाब मानते हैं, यानी this will be equal to T C now and this is equal to P C now. तो हमें एक मीन वैल्यू इसकी मिल जाती है। So this value is T C and P C. Now सही क्रांतिक आयतन ज्ञात करना थोड़ा कठिन रहता है। ये कठिन कार्य है क्योंकि ताप व दाब के थोड़े से परिवर्तन से आयतन बहुत अधिक प्रभावित होता है। It affects a lot. तो क्रांतिक आयतन ज्ञात करने के लिए अमेगट की औसत घनत्व विधि काम में लाई जाती है। इसमें विभिन्न तापों पर इसमें विभिन्न तापों पर गैसीय तथा द्रव अवस्था में पदार्थों का घनत्व ज्ञात करके उनके मध्य ग्राफ खींचा जाता है, जो आप यहाँ पर ग्राफ देख सकते हैं। There is a graph between density and temperature.
और जिसमें हम दोनों वक्र परस्पर अपने अपने उच्चतम मैक्सिमा बिंदु सी पर मिलते हैं। यहाँ पर देखते हैं ये जो है ये तो संतृप्त वाष्प का घनत्व है और ये द्रव का घनत्व है, राइट। और इसमें ये जो वैल्यू है ये सी इसके मैक्सिमा पर आके ये दोनों कर्व आके मिलते हैं, right. This is A and this is B, यानी ये यहाँ से यहाँ तक इसको हम मान सकते हैं this is a plane on this axis. A B एक हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन प्राप्त हुई है, सी इसका मैक्सिमा हो गया, तो सी बिंदु पर यहाँ पर दोनों के कर्व मिल रहे हैं। तो जिस बिंदु पर ये दोनों वक्र मिलते हैं यह शिखर बिंदु क्रांतिक ताप होता है। यहाँ हम देख सकते हैं this is critical temperature, क्योंकि टेम्परेचर बता रहा है। किंतु वक्र का शिखर तीक्ष्ण या शार्प नहीं होता, वरन चपटा होता है, जो हम चित्र में यहाँ पर देख सकते हैं। It is not very sharp like this, it is having a flat surface, right. तो अतः बिंदु सी की सही स्थिति का पता लगाना थोड़ा कठिन हो जाता है और इस समस्या को हल करने के लिए सरल रेखीय व्यास यानी लॉ ऑफ रेक्टिलिनियर डायमीटर का उपयोग किया जाता है। इस नियम के अनुसार यदि वाष्प व द्रव के घनत्वों के मध्य मानों यानी मीन को ताप के विरुद्ध आलेखित किया जाए तो एक सरल रेखा प्राप्त होती है, जो कि हम यहाँ पे डॉटेड लाइंस के द्वारा देख सकते हैं। यह सरल रेखा जो है वक्र ए बी को बिंदु सी पर काटती है और बस इसी बिंदु के संगत ताप व घनत्व के मान क्रांतिक ताप व क्रांतिक घनत्व डीसी के मान होते हैं और क्रांतिक घनत्व के मान से हम क्रांतिक आयतन प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो अणुभार है वो घनत्व के साथ रिलेटेड है और उसके आधार पे हम उसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो जो वीसी का मान है वो अणुभार डिवाइडेड बाय डीसी, इस द्वारा, इस फॉर्मूले के द्वारा हम वीसी का मान निकाल सकते हैं।